तो यूबी में योगी सरकार को कुर्सी संभाले आज पांच दिन हो गए हैं CM आदर तेनाथ योगी के पहले पांच दिन ने अक्शन से भरपूर रहे हैं पांच दिनों में उन्होंने तमाम बड़े और कड़े फैसले लिये हैं सबसे पहले मंत्रियों और अफसरों का बेवराब 15 दिनों में देने का निर्देश दिया गया कि वो अपनी संपत्ती का बेवराब 15 दिनों के अंदर दें इसके बाद अवैध बूचर खानों पर अक्शन शुरू हुआ सुबे के थमाम इलाकों में अवैध रूप से चलने बूचर खानों पर ताले लगने शुरू हो गए तीसरा अक्शन का है एंटी रोमियो स्क्वैड का है 11 जिलों में ये एंटी रोमियो स्क्वैड अक्शन में है और चौथा अक्शन सफाई को लेकर है सरकारी दफ्तरों में पान गुठखा को बैन कर दिया गया है और पांचमा बड़ा एक्शन मंत्रियों और अफसरों को वक्त का पाबंद बनाने का है सभी मंत्रियों और अफसरों को सुबे साड़े 9 बजे दफ्तर में पहुँचने का नरदेश दिया गया है वो शाम साड़े छे बजे तक दफ्तर में मौजूद रहेंगे इस तरह का नर्देश दिया गया है इसके अलावा अब मुख्य मंतरी का ये और चक निरिक्षन सर्प्राइज विजिट कई थानों का तो लखनों के हजरत गंज थाने पहुँचे और उसके बाद एक दूसरे थाने का भी निरिक्षन किया वहाँ क्या कुछ कहा योगी आदे तिनाथ ने ये भी हम आपको सुनाएंगे तो सुपर एक्षन में सीम योगी आप देख रहे हैं एक्षन की वो पाँच तस्वीरें अधिकारियों के साथ मंतरियों के साथ मीटिंग उन्हें निर्देश दिया गया साफ सफाई के लिए निर्देशित किया गया एंटी रूमियो स्कुएड का गठन जिसने कर रवाई की और बुचर खानों को भी बंद किया जा रहा है जो अवैद बुचर खाने है और इन सब के अलावा और चक निर्देशन सर्प्राइज विजिट अलग अलग थानों का तो अलग अलग थानों के सर्प्राइज विजिट के तुरंत बाद मुखे मंतरी आदेत नाथ योगी ने क्या कहा ये सुनाते हैं आपो मुबाइल रखा दिये मतर हुए है ये लो मुबाइल जिसका भी है वहाँ से बादिया से जाने तो होती है सब हर जिले को 77-50 गारिया हमें ने रखी उनकी विवस्ता जो है उनकी जिले की जो पुलिस के विवस्ता है उससे भी न और अलग है कि यह पुलिस जो SSP हैं उनके अंतरक्त है उनके अंतरक्त है वो जिनमें कहां काम करेंगी कि जाएंगी यह तो वो तैकर ते करके उसको ट्रेडिंग दी गई है पते नहीं देकर के उन गाड़ियों में परभावी डंस से काम कर रहे हैं वखनों में कितनी ऐसी हैं अंट नमबर की कफ़ा है उत्तर प्रदेश के अंदर कानून का राज हो इस द्रिश्टिश्टिश्ट प्रदेश के अंदर कानून का राज हो इसे द्रिश्टिसे पोलिस का मनोबल क्यां जानने और इस समझ्ध में उत्तर प्रदेश के अंदर क्या प्रभावी कारे हो सकते हैं यही सब निरिक्षण करने के लिए आए हैं, यह पहला निरिक्षण और अंतिम नहीं है, एक सुरुवात है, आप देखेंगे हर अस्तर पर एक सुधार दिखाई देगा और उत्तर प्रदेश के अंदर कानून का राज लागू होगा, उत्तर प्रदेश के अंदर जो भी आउ और लखनव से हमारे समवादाता नीरज मिश्र हमारे साथ हैं, नीरज जो कुछ कहा मुख्यमंत्री ने ये हम सबने सुना, आप वहां रिपोर्टिंग कर रहे हैं, वहां हजरत गंज थाने का उन्होंने निरिक्षण किया, इसके बाद और किन थानों का निरिक्षण किया, क्या कुछ हुआ वहां जब निरिक्षण के लिए पहुँचे, सीम आदितनाथ योगी? निरिक्षण किया, फाइले देखी, और सीम साब ने जो वहां पे मुंशी होता है, उससे भी फाइल ली और उसे भी देखा, उसके बाद वो जो महिलाओं का रहने का कमरा है, वहां जो हॉस्टल बने हैं, उनको भी देखा, क्राइम सेल में गए और साइबर साइल का, जो सा करने का वादा किया है, उसका आज पहला एक्षन देखने को मिला, सारे थाने में पूरा हड़का मचा रहा, बात करें, अगर हजरत ने थाने की, तो यहां इस्थिती, आज काफी, वो थी की काफी पुलिस कर्मी डरे हुए थे, तमाम आला अदिकारी, और यहां तकी डीजी पुलिस का मनोबल बढ़ाए जाने की जरूरत है, यानि किसी को डरने या चिंता करने की जरूरत नहीं है इस तरह के ओचक निरिक्षन से जी हां बिल्कुल वो पुलिस का जब मनोबल बढ़ेगा तभी अपराद में अंकुश आएगा और पिछली जो सरकारें जो अभी हटी है जन्ता ने जिनने नका रहा है वो सिर्फ सबसे बड़ा मुद्दा उनके सामने कानून विवस्था कर रहा है तो पुलिस कर्मी अगर ढंक से सही महौल में और साफ सफाई से काम करेंगे तो निश्ची तोर से उनकी जो भाशा होगी लोगों से जो बात विवार होगा वो भी एक अच्छा होगा तो ये सब भी देखने को मिला इस चीज के भी निर्देश साब ने दिये हैं वहाँ शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए निरज तो सीम योगी आदर्थनाथ के निर्देशों के बाद यूपी में नई सरकार के आते ही बदलाव दिखने शुरू हो गए आज योगी सरकार के थमाम मंत्री अपने अपने विभाग में अफसर और कर्मचारियों के साथ स्वच्छता की शपत ले रहे हैं सबसे पहले आपको डिप्टी सीम केशो प्रसाद मौरे के दफतर की तस्वीर हम दिखाएंगे केशो मौरे ने पी डब्लूडी विभाग में अफसरों को शपत दिलाई और इस दौरान केशो मौरे ने अफसरों को कहा कि वो वक्त पर दफतर आए जोड़कर मा भारती प्रणी करूगा ना किसी आउन को करने दूगा स्वच्छ दिखते हैं उसका कारण या है और गली गली स्वच्छ भारत मिसल का स्वच्छ का दिखाऊ इसी तोर से 14 वर्सों में अगर यूपी के अंदर भ्रष्टाचार नहीं हुआ होता तो विकास के पथ पर यूपी इतना पीछे नहीं चूट गया होता प्रहश्टाचार हुआ था इसलिए विकास नहीं हुआ है जो प्रहश्टाचार के मामले है उंको जातेंगे भी भाविस में प्रहश्टाचार मुक्त विकास हो इसके लिए असपश तोर से सरकार की और से निदेश दिये और उसलाटर हाउस के नाम पर भी कोई ऐसा उत्पीडन की बात कही जा रही है एक दम गलत बात कही जा रही है लेकिन अवाइद रूप से उत्रप्रदेश के अंदर कोई भी कतल खाने नहीं चलेंगे या सरकार ने पहले कहा है आने जो यात्री कतल खाने चलना है उसके समझ में समीच्छा कर रहें